नमस्कार विध्राण मायो मैं रभी शाहु ग्रामील उद्यान विश्तार एदिकारी विकास्खन पोर्षा जिला मुरैना से द्रमगर विकास्खंड के द्रमगर गाओं में आए हैं अब हम यह राम्भोख कुसबा जी के खेट में आए हैं हम इनका experience पूछना चाहते हैं जहां आज का time है कि लोग यहूं और जो भी food crops है अनाज वाली फसलों में बेस्थ हैं और जो बुनाफा है आज का दिख रहा है जो नई technology के साथ या फिर कहें तो किसान का जो रोची जो बढ़ रही है सब्जी की फिसल में तो यह जो रामभोग जी है इन्होंने ग्यहूं और शर्सों का जो system था उसको बदल के और सब्जी के छेत्र को नया विस्तार देने के लिए इन्होंने इस बार गोवी किया है और आपको हम इन्हीं के उन्हों से हम कहलवाएंगे कि इनने वाकई में कितना अच्छा गोवी की फसल करके उसको कित लोग तो ग्यहूं में ब्यस्ते हैं और आपने कैसे सुचा कि आप सब्जी करें और देखिए किसान भाइओ इनका कहना है कि जब हम सर्शों या ग्यहूं करते थे तो हमारी जो लगत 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 उतना ही पैसा मिल पाता था थोड़ा सा जादा दस या बीस जार हमको उसमे इनका मुनाफ़क कितना हुआ था से 3,00,000,000 ने इस बार गोवी का मार्केट किया है और इनका कहना है कि नई टेकलोजी के साथ उध्यान की बवाग की जो ड्रिप सिस्टम है अगली बार आप ड्रिप सिस्टम लेना चाहेंगे अपना के गोवी को टमाटर को बागी और सब पितना अच्छा कर सकते कितना मुनाफ़क कर कमा सकते हैं तो आप लोग इनके साथ सीख सकते हैं कि अ के सीजन में नो ने लगबग लगबग खतम कर दिया है थोड़ा सा बचा यह देखिए इनका फूल है यह अभी लगबगबंग से 2 को का साइज है और इनका के साट है लगवक सारे फूल इनके आप इनके रहा है लेकर ये फूल भी आप देख सकते कितना बड़ा है और इनको कितना रेट मिल गई यह गोवी की मार्केट में 30 रुपाइ के रुपाइ कि अनुने गोवी की मार्केट कर ली है और पूर्सा की मंडी इनों ने की है लोकल मंडी में इनों ने 30 रुपए का भाव लेके और ढाई से 3 लाग रुपई है दो भीगा में कमा लिए बहुत अच्छा इनको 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 हमें भी सीखने का मौका मिला है और मांकी किसान भाईयों को जरूरत है कि इनसे कुछ तीक है और नाम पंचायत में रहते हैं और आप लोग इन से मिल सकते हैं हम आपको इनका मोबाइल नंबर इनका एड्रस आप लोगों को शेर कर देंगे धन्यबाद बन कर दो